भरतबूर भारत के राज्य प्रांत के पूरो भाग में इस्तित एक परमुक और परसिद्ध सहर है जिसे 4 जून 2005 को राजस्तान राज्य का नियुनतम सात्वा संभाग बनाया गया था यह एक प्राचिन सहर है जो चारो और से खुब सूरत परेटल अस्तलों से घिरा हुआ है फ्रेंड यहां इस्तित के उलादे पच्छी अव्याराट बिस्त दरोवर सुची में सामिल है जो कि प्रयासी पच्छीयों का बसे रहा है उस्तो इस सहर का इतियास भी काफी रोजग ह इसकी अस्ताबना ठाकूर चुरामन सिंग जाट ने की थी लेकिन बाद में सासक राजा सूर्जमल ने इसे सजाया और सवारा था इने समय में चार सासकों का गड़गा करता था यहां के मंदीर महल जाटों की कला कोशल की गवाही देते हैं दोस्तो इस सहर का नामकरण भगवान राम के भाई भरत के नाम पर किया गया है और भगवान लचमड इस राजपरिवार के कुल देवता माने गया है और इस सहर में मुखे रूप से मिवाती ब्रज भासा और इंदी भासा बोली जाती है दोस्तो इस सहर को कई उपनामों से भी जाना जाता है जैसे कि राजस्तान का पुर्वी सिंग दुआर पच्छियों का स्वर्गस्तल राजस्तान का प्रिवेस दुआर भी कहते हैं दोस्तो भरतपुर में एसीद बहुत सेंचूरी को देखने के लिए लोग बीदेसों से आते हैं यहां सरदियों में ज़्यादा रोनक रहती है क्योंकि इस वक्त यहां पर कई रंग भी रंग पच्छियां प्रवासियों का आगमन होता है दोस्तो यहां करीब 300 से अधिक परजातियों के पच्छियों हैं जिसमें आपको छोटे बतक से लेकर जंगली बतक, समाने बतक और लाल कल दीवाली बतक तक देखने को मिलेंगे दोस्तो अगर बात करें सहर के छेतरफल की तो यहां सहर का छेतरफल 5,066 किलो मीटर में फैला हुआ है जो कि जैपूर से 186 किलो मीटर दूर और देश की राज़ानी दिली से 233 किलो मीटर दूर है दोस्तो अगर आपको राजस्तान की संस्कृति और बेहतरीन वास्तुकला का दिदार करना है तो लोहागड कीला जरूर जाईए कीला इतियास में सबसे मजूद महलों में से 186 में प्रवेश करने के लिए दो मार्ग हैं प्रवेश की राजस्तान के संकल अनेक महावित्याले हैं प्राथमी के व्मादमिक सिछा है तो सरकारी ये उनीजी छेत्र के कई अच्छे स्कूल हैं भरतपूर में तकनिकी सिछा के लिए एक सरकारी इंजिनिरिंग और डिप्लोमा कॉलेज है भरतपूर के प्रमुक उधोग में तेल मीले धातु निर्मार कारखाने रेलवे कार्यसाला और मोटर गाड़ी बनाने के कारखाने भी सामील है अगर बात करें इस सहर की जन संक्या तो 2000 जग्यार के जनगड़ना के अनुसार भरतपूर की जन संक्या 25 लाग के लगबग है बात करें इस सहर की साथ चर्ता की तो 72% है महिला पूरूस अनुपात 877 महिला प्रती 1000 पूरूस है या पहले से अपने धार्मिक मोहतों एतियासी भावेता के लिए जाना जाता है अगर आप भारतपूर आ रहे हैं तो यहाँ पर गूमना न भूलिए दोस्तों यहाँ इस्तित भारतपूर का गंगा मंदिर कई सालों पुराना है इस मंदिर में बनी मगरमच की पीट पर गंगा माता की सफे संग मरमर की प्रतिमा सैलानियों को काफी अकरसित करती है यह मंदिर पुरानी सुल्क कला के इसाब से बना हुआ है जिसकी खुबसूरती देखते ही बनती है तीति वारों के मौके पर यहां भक्तों का ताता लगा रहता है दोस्तो भरतपूर की बाके विहारी मंदिर भारत के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है मंदिर में दर्सन करने के लिए काफी संख्या में लोग आते हैं आप मंदिर के मुखे कच के बाहर बरामदेव की दिवार पर भागे क्रिष्ण के बच्पन की तस्वीर देख सकते हैं इसके अलावा मंदिरों की दिवारों और छटों पर कई अनेक देवी देवताओं की तस्वीर बनाई गई भरतपूर सहर की सीमा कई सारे जीलों को भी अस्वर्श करती है जैसे अलवर धौसा करोली धौल पूर्टता उत्तर में हर्याना और पूर्व में उत्तर प्रदेश को अस्वर्श करती है दोस्तो भरतपूर सहर के मध्य में दो लच्मन मंदीर हैं जिसमें से एक मंदीर लगबक चार सतापती पुराना है और दूसरा लगबक तीन सो वर्ष पुराना है जिसको भरतपूर के संस्तातपक महाराजा बलदेव सिंग द्वारा बनाया गया था यह मंदीर बड़ी खुब सूर्तियों के साथ बलवा पत्थर और संग्मर्मर से बना हुए अगर आप भरतपूर की यातरा पर आएं तो आप इन दोनों मंदीरों के दर्शन करने के लिए जरूर जाना चाहिए आज की वीडियो में कितना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में